Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही रफ्तार नहीं।
2022 में होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में उतरे अलग अलग दलों के महारथियों के रंग अलग अलग देखने को मिल रहे हैं। किसी के पास करोड़ों की संपत्ति है तो किसी पर आपराधिक मामलों की लिस्ट है। वहीं एडीआर ने प्रत्याशियों से जुड़ी अपनी रिपोर्ट जारी की है। लखनऊ में बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एडीआर के पदाधिकारियों ने उम्मीदवारों के विषय में कई जानकारियां साझा की हैं। एडीआर रिपोर्ट के अनुसार पहले चरण के 623 प्रत्याशियों में से 615 के शपथ पत्र का विश्लेषण किया गया। इनमें से कई उम्मीदवारों के पास 100 करोड़ या उससे ज्यादा की संपत्ति है। Election Watch Association for Democratic Reforms यानी एडीआर की रिपोर्ट के पहले चरण के प्रत्याशियों में अमित अग्रवाल मेरठ कैंट से BJP के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। उनकी संपत्ति 148 करोड़ है। मथुरा से बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे एसके शर्मा के पास 113 करोड़ की संपत्ति है। बुलंदशहर जिले के सिकंदराबाद से सपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे राहुल यादव के पास 100 करोड़ की संपत्ति है। इसके अलावा पहले चरण के 615 उम्मीदवारों में से 280 यानी 48 फीसदी करोड़पति हैं। पहले चरण के उम्मीदवारों की औसतन संपत्ति तीन दशमलव सात दो करोड़ है। सपा के 28 उम्मीदवारों की औसत संपत्ति तेरह दशमलव दो तीन करोड़ आंकी गई है। तो वहीं BJP के संतावन उम्मीदवारों की औसत संपत्ति बारह दशमलव जीरो एक करोड़ और RLD के 29 उम्मीदवारों की औसत संपत्ति आठ दशमलव तीन दो करोड़ है। बसपा के छप्पन उम्मीदवारों की संपत्ति सात दशमलव सात एक करोड़ है, तो वहीं कांग्रेस के अंठावन उम्मीदवारों की औसत संपत्ति तीन दशमलव जीरो आठ करोड़ और आपके बावन कैंडिडेट्स की संपत्ति एक दशमलव एक दो करोड़ है।
Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही रफ्तार नहीं।